हेलो मित्रों, जय माता दी। आज हमारे घर में माता रानी विराजमान हो गई हैं और कुछ भी हो, चाहे हम कुछ भी करें, अच्छा करें, बुरा करें, कुछ भी करें, लेकिन ये नौ दिन तक कहीं नहीं जाने वाली हैं। मैंने माता रानी से आह्वान किया है कि हर हालत में कम से कम कम से कम आपको नौ दिन तो हमारे घर में विराजमान रहना है। हमारे हाथों से, कर्मों से जो भी किया जाएगा, कर्म करा धरा बनेगा, हम आपको अर्पित करेंगे। जो भी भोजन होगा, जल होगा, जो भी कर पाएंगे आपके लिए हम करेंगे और आप हमारे घर में विराजमान बनी रहें।
नीचे तक किलो
और हमारे घर में ये दोनों महानुभाव हैं, कोई पूरे व्रत रख रहा है, कोई आधे व्रत रख रहा है और कोई अपनी पूजा ही कर रहा है, कोई कुछ। और हमने अपना घर में जो हमारा मंदिर है तो उनकी जो भी सेवा भाव कर सका, जिस हिसाब से कर सका किया है। और मैं माता रानी से चाहता हूँ कि ऐसे ही आप लोगों की कृपा बनी रहे, जिससे आपकी हमारे घर में पूजा चलती रहे और आपका आशीर्वाद हमारे सभी परिवार के साथ साथ सभी जनमानस, जन कल्याण, ये संसार में जो भी प्राणी हैं, चाहे वो किसी योनि के हों, उनका सबका माता रानी कल्याण करें, सबका सद्भाव बनाए रखें, सबको भोजन निर्धनता ना हो, भोजन हमेशा उनको मिलता रहे और गरीबी उनके घर में ना आए और सदा हर कोने कोने विश्व के कल्याण के लिए माता रानी के हर कोने में, इस संसार के हर कोने में माता रानी की जय जयकार होती रहे और ऐसे ही पूजा अर्चना चलती रहे, जिससे हमारा सनातन धर्म जो संकट आ रहा है तो उसको तोड़ा जा सके। और मैं तो ये कभी मान नहीं सकता कि हमारा सनातन धर्म कभी संकट में आ पाएगा, क्योंकि जब जब धर्म की हानि होती है तब तब परमात्मा इस धरा पर अवतरित होते हैं। और मुझे उम्मीद है कि सनातन धर्म को बचाने के लिए वो परमात्मा फिर इस धरा पर अवतरित होंगे। हम लोग रह ना रहें, परंतु ये हमारा सनातन हमेशा रहेगा और एक दिन वो ऐसा आएगा जहाँ भी परमात्मा की ही जय जयकार होगी, माता रानी की ही जय जयकार होगी। इसी साथ हम आपसे सबसे विदा लेते हैं और माता रानी की जयकारा लगाते हैं। बोलो जय माता दी,
जय जय
जय माता दी।
वैष्णो माता की,
जय।
जय
पूर्णागिरी देवी की,
जय।
जय
शीतला माता की
जय।
जय
जय। जय माता रानी की जय हो।
जय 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 जय।
जय माता रानी।
हाथ उठा।